हलो फ्रेंड मैं होगे में पंचाल ट्रिक्षान स्टड़ी में आपका स्वावत करता हूँ आज में आपके लिए कैसी वीडियो लेके आए हूँ जिससे आपको नोलेज भी मिलेगी और अगर एक्जाम में कोई शॉर्ट प्रेशन है अमसी क्यों पूछा जाता है तो भी आप आपको बिल्कुल केस नहीं करना पड़ेगा तो शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो आज का वीडियो में ने मार्गेरिंग पर बनाया हुआ आखिंग यह मार्गेरिंग है क्या आपने दोस्तों सिर्फ इसका नाम सुना होगा आपको यह नहीं पता होगा कि मार्गेरि प्रक्रिया में मार्गरिन है क्या आखिर उसका इस्तमाद क्या होता है ठीके दोस्तों तो सबसे पहले मैं छोटा सा यह समझा देता हूं कि क्लोरालकली प्रक्रिया क्या है तो क्लोरालकली प्रक्रिया हम किसे बुलाते हैं तो जो समुद्र का जो पानी होता है जिसके अंदर स sodium chloride मेंसे अगर विधुट पास किया जाए तो वह विगटित होके sodium hydroxide बनाता है फिर से एक बार बताता हूं। sodium chloride मेंसे अगर electricity पास किया जाए तो फिर वह क्या बनाता है विगटित होके sodium hydroxide सोडियमुकgado we won ast breath K possa हम प्लूर आलकली प्रोसेश बphemलाते हैं इसका नाम कैसे लखा गया है यह भी मैं आब को बता देता हुँ सी क्लोर यानी प्लोरी स्टय जी सेही देडिक आíb G यानि हमारा sodium hydroxide जिसे हम naos गुलाते जिया दोस्तों इन दोनों को combine करके इसका नाव रखा गया है chloralkali प्रक्रिया चलिए तो हम देखते हैं कि chloralkali प्रक्रिया में आकिर यह जो margarine हमें मिलता है यह margarine आकिर है क्या margarine is used in place of butter जी या तोस्तों margarine butter की जगे इस्तमाल होता है अगर butter कहीं पर इस्तमाल ना करना हो तो इसके जगे हम margarine का इस्तमाल भी कर पकते हैं चलिए और uses देखते हैं आकि margarine का और कौन-कौन सी जगे पर इस्तमाल होता है चलिए it is used for flavouring and cooking यह flavor और cooking के लिए PRESAI के लिए का मारगरेन का इस्तमाल होता है या किसी मिठाई और या किसी पीज़ा में बटिया इस्तमाल करना हो तो हम margarine का इस्तमाल कर सकते हैं और उसके लिए हुमें दिया हुए bes deux है है केक में इस्सिमिल कर सकते हैं, और खास ये इसका व्य है civ के ज्यादा इस्सिमाल होता है डॉल नट नस टिति है घiende अधे हैं अन्य फी दे रखा है आपको डॉल टो हम धाई गुलाते हैं और ये छास प्रकार की लिदा यह जिसके मैंने दो फोटोग्राफ भी आपको यहां पर मेंशन करके दे रखे हैं यह जो गुलगुल वाली मिठाई होती है उसी को हम डॉगनट बुलाते हैं जिया दोस्तों मिठाई तो बहुत सारी होती है मगर वो सारी जो मिठाई होती है उसे हम डिजर्ट बुलाते हैं यह जो टाइप्स की मिठाई होती है उसे ही हम डॉगनट बुला सकते बागी किसी मिठाई को हम डॉगनट नहीं बुला सकते तो यह डॉगनट मिठाई में ही सिर्फ माइगरिन इस्तमाल होता है तो दोस्तों मेरा यह वीडियो अगर आपको पसंद आया तो प्लीज शेयर क यह सब्सक्राइब करना बुलिए और लाइक बटन जरूर दबा दिखेगा और अगर आप चाते हैं कि मैं ऐसे ही आपके लिए बहुत सारे वीडियो बना दे रहा हूँ तो मुझे प्लीज कोमेंट करके बताईए आप मुझे अपना टॉपिक ही दे सकते हैं मैं उसे पूर पहुत दिवाद